Hello friends, I hope आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों, मैं Parvesh Sangwan आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज इस वीडियो में आप लोगों के लिए बहुत ही धमाकेदार न्यूज़ लेकर आया हूं। जैसा कि आप थंबनेल पर देख पा रहे हैं कि जस्ट अभी कुछ मिनट पहले ही हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन के द्वारा आप लोगों के लिए कुछ नई वैकेंसीज़ का नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक ज़रूर बने रहें। अभी हम स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो को। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, डेट ऑफ पब्लिकेशन नौ छः दो हज़ार इक्कीस, यानी कि कल से जो फॉर्म है उनकी डेट पब्लिक की जाएगी। और ओपनिंग कब से, फॉर्म कब से भरने स्टार्ट होंगे ऑनलाइन, चौदह छः दो हज़ार इक्कीस। क्लोजिंग डेट क्या है दोस्तों, उनतीस छः दो हज़ार इक्कीस। और जो क्लोजिंग डेट ऑफ फी, जो फीस जमा कराने की जो लास्ट डेट है वो है पाँच सात दो हज़ार इक्कीस, यानी कि पाँच जुलाई दो हज़ार इक्कीस। तो दोस्तों, अभी बिना इंतज़ार किए आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि फॉर्म किस चीज़ के निकले हुए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं अपनी स्क्रीन पर। दोस्तों, online application are invited for direct recruitment of 520 post of male constable in commando wing group C of the police department mentioned under the paragraph 2.1 through. तो दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि मेल कांस्टेबल की 520 पोस्ट निकाली गई हैं कमांडो विंग की ग्रुप सी की पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर। और जो फॉर्म है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, ध्यान देने वाली, चौदह छः दो हज़ार इक्कीस यानी कि चौदह जून दो हज़ार इक्कीस से लेकर उनतीस जून दो हज़ार इक्कीस तक फॉर्म भरने की लास्ट डेट है, रात को ग्यारह बजकर उनसठ मिनट तक, यानी कि बारह बजे तक। ठीक है दोस्तों, अभी हम आगे देखते हैं। दोस्तों, जो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो आप यहाँ पर देख सकते हैं 2.1 के अंदर, इस कॉलम के अंदर कि किस कैटेगरी के लिए कितनी पोस्ट आई हुई है। टोटल पोस्ट है 520, जनरल के लिए एक सौ सतासी, एससी कैटेगरी के लिए तिरानवे, बीसीए के लिए बहत्तर, बीसीबी के लिए 42, ईडब्ल्यूएस के लिए बावन, ईएसएम जनरल के लिए सैंतीस, ईएसएम एससी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो स्क्रीन पर कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है दोस्तों आप लोगों के लिए। और अगर आप ज़्यादा जानकारी चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ सकते हैं, वहाँ पर आपको कंप्लीट पीडीएफ मिल जाएगी। और हमारा टेलीग्राम ग्रुप का जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। जो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है दोस्तों वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। The candidate must have pass twelfth plus twelfth और its equivalent from recognised education board और institution for the all category, matric with Hindi और Sanskrit as one of the subject और higher education, physical measurement and screening as per selection category क्राइटेरिया, आपका जो क्राइटेरिया दे रखा है उसके हिसाब से दोस्तों। बाकी जो भी एज है जनरल वालों के लिए 18 से 21, ठीक है ना। बाकी जो भी होगा एस सी ओ बी सी वगैरह के लिए उनका जो भी होगा वो आपको मेंशन होगा नीचे। यहाँ पर आप पे स्केल देख सकते हैं 21,700 से लेकर 29,100, लेवल 3 सेल 1, ये इसका पे स्केल रहने वाला है दोस्तों। दोस्तों इसकी फ़ी जनरल वालों के लिए सौ रुपये और S C B C E W S state only Haryana वालों के लिए है पच्चीस रुपये। एक्स सर्विस मैन के लिए कोई भी चार्ज नहीं है दोस्तों। ये यहाँ पर आपका फिजिकल मेजरमेंट के लिए दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं 2.3 के अंदर हाइट एक सौ पिचहत्तर सेंटीमीटर, इसमें मार्क्स भी दे रखे हैं बाकायदा आप लोगों को। जो एक सौ पिचहत्तर सेंटीमीटर उसके लिए 5 नंबर है, अबो एक सौ अठहत्तर सेंटीमीटर उसके लिए 6 नंबर है, अबो एक सौ इक्यासी सेंटीमीटर उसके लिए 8 नंबर है, और फ्रॉम 184 सेंटीमीटर टू अबो यानी कि एक सौ चौरासी से ऊपर वालों के लिए 10 नंबर आपको फिजिकल मेजरमेंट के दिए गए होंगे दोस्तों, ठीक है। चेस्ट आपको तिरासी centimetre plus a minimum expansion of 4 centimetre, यानी कि आपकी मिनिमम 83 सेंटीमीटर होनी चाहिए और एक्सपेंड करने के बाद 4 सेंटीमीटर एक्सपेंड होनी चाहिए, ठीक है ना। और दोस्तों आपको यहाँ पर जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ दे रखी है, candidate less than 175 centimetre would not be qualified, यानी कि एक सौ पिचहत्तर सेंटीमीटर से जिसकी भी हाइट कम है वो इसके अंदर क्वालिफाई नहीं होंगे, ठीक है दोस्तों। अगर यहाँ पर बात की जाए, यहाँ पर भी आपके फिजिकल के मार्क्स दे रखे, high jump more than 137 centimetre 3 chance मिलेंगे आपको, उसको 10 नंबर है। चिनअप्स मिनिमम 8 10 नंबर है। Race 2 kilometre less than 7 minute 30 seconds 10 number है दोस्तों। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से आप देख सकते हैं। बाकी और जितनी भी इंफॉर्मेशन है सभी आपको अपने नोटिफिकेशन के अंदर मिल जाएंगे दोस्तों। अभी बात की जाए अगर नॉलेज टेस्ट यानी कि जो हमारा रिटन टेस्ट, अ, जो टेस्ट होता है उसके बारे में बात की जाए तो दोस्तों all these candidates who qualify the physical screening will be eligible to appear for the knowledge test, यानी कि जिनका फिजिकल, सबसे पहले फिजिकल टेस्ट होगा, जो इसको क्लियर कर देंगे उसके बाद नॉलेज टेस्ट के अंदर अपीयर किए जाएंगे। Knowledge test shall be only 60 marks, यानी कि 60 नंबर का नॉलेज टेस्ट होने वाला है। The knowledge test shall be of objective type M hundred multiple choice question, यानी कि 100 क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन होगा पॉइंट जीरो सिक्स मार्क्स का, टोटल 60 मार्क्स का रहने वाला है दोस्तों। 40 मार्क्स का क्या होगा आपका फिजिकल होगा और 60 नंबर का क्या होगा आपका टेस्ट होगा, ठीक है दोस्तों। 100 क्वेश्चन होंगे, 90 मिनट, 90 मिनट यानी कि 1.5 घंटा दोस्तों, ठीक है। The medium of examination shall be bilingual, दोनों हिंदी और इंग्लिश दोनों के अंदर आपके जो आपका एग्जाम है वो कंडक्ट करवाया जाएगा। There shall be no additional extra marks given to any candidate except PMT, PST and knowledge test as mentioned above. ये इसमें क्या दे रखा है इस पॉइंट के अंदर कि आपको फिजिकल के जो मार्क्स हैं और जो आपका नॉलेज का जो मार्क्स होंगे उनके अलावा और कोई भी मार्क्स एक्स्ट्रा नहीं दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, the candidate will take part in PMT and PST as their own risk and responsibility. आप फिजिकल और जो आपका जो पीएसटी जो होगा ना उसके अंदर आप अपने बिहाफ पे ही अपने खुद के रिस्क और खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी के बेस पर ही फिजिकल देंगे आप। अगर उसके अंदर आपका कोई एक्सीडेंट वगैरह हो जाता है तो आप खुद जिम्मेवार होंगे, यानी कि सवारी अपने सामान की खुद जिम्मेवार होगी। ठीक है दोस्तों, तो आज की वीडियो के अंदर यही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी। अगर आप आगे भी आप इस प्रकार कोई भी इंफॉर्मेशन चाहते हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आप लोगों तक हमारी वीडियोज़ के सभी नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच के। और देख सकते हो ये जस्ट अभी अभी 8 जून 2021 का नोटिस है। और आगे भी मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी अभी हमने कल से, कल से हमारे एक मैथ्स स्पेशल बैच स्टार्ट किया हमारे यूट्यूब चैनल पर। उसके लिए अगर आप हमारी क्लासेस के साथ जुड़ना चाहते हो तो डेली शाम को 7 बजे हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं। मैथ्स स्पेशल क्लासेस बिल्कुल बेसिक से आप लोगों को पूरा सिलेबस करवाया जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नई इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।